जी welcome back, good helthy morning. हम बात कर रहे हैं माइग्रेन हेडेक पे, लेकिन अभी एक कॉल आई थी जिन्होंने फ्लू के बारे में पूछा और फ्लू में बहुत कॉमन सिम्टम होता है नाक ब्लॉक होने की वजह से हमारे सर में भी दर्द हल्का हल्का, हल्का नहीं कभी कभी बहुत तेज़ भी शुरू हो जाता है, और इसके लिए मेडिसिन लेनी चाहिए या नहीं, तो डॉक्टर साहब बताएंगे। जी डॉक्टर साहब।
उन्होंने अच्छा सवाल किया।
हम्म।
देखें, फ्लू वायरल एक डिजीज़ है जो पाँच छः दिन लेती है, खुद ब खुद ठीक हो जाती है, लेकिन एंटी एलर्जी आपको लेनी चाहिए। आपकी नाक बह रही है, नाक से पानी आ रहा है, आंखों से पानी आ रहा है, परेशान है, दूसरे लोग भी परेशान हैं, तो एंटी एलर्जी लेनी चाहिए। और एक ख़ास तौर पर मैं गुजारिश करूंगा कि फ्लू वाले लोगों को हाथ मिलाने से गुरेज़ करना चाहिए। खुद ही आप ख्याल कर लें, बजाय
आप खुद भी देख लें कि सामने वाले को फ्लू है तो आप उससे हाथ ना मिलाएं, आप उसे एक्सक्यूज़ कर लें, इसमें कोई रूड बात नहीं है, कोई गलत बात नहीं है। अ, शायद उसको खुद एहसास ना हो रहा क्योंकि वो एक नॉर्मल वो फील कर रहा होता है, तो वो कहते हैं कि नहीं नहीं फ्लू आपको नहीं लगेगा।
जी हाँ।
वो अक्सर ऐसी बातें भी आपको सुननी पड़ती है, but there you have to resist yourself.
जी हाँ, हाथ हाथ उससे बीमारियां फैलती हैं। जहाँ तक दूसरी बात है कि फ्लू से हेडेक, अक्सर माइग्रेन वाले ये समझते हैं कि ये साइनस हेडेक है, ये फ्लू है जी, ये ये नाक में पानी आ रहा है, माइग्रेन की वजह से नाक में पानी आ जाता है, कंजेशन हो जाती है, माइग्रेन की वजह से आंखों में पानी आ जाता है। तो इस चीज़ को रूल आउट करना चाहिए कि, और दूसरी बात यह है कि मेडिसिन ज़रूर लेनी चाहिए। ये नहीं है कि आप कहेंगे जी पाँच छः दिन दस दिन में खुद ब खुद ठीक हो जाएगा, ठीक तो हो ही जाएगा, लेकिन छः दिन दस दिन जो आप अजियत से गुजरेंगे खुद भी और दूसरे वालों को भी, उनसे भी ख्याल रखना चाहिए।
हम्म।
फ्लू में एंटी एलर्जी लें।
डॉक्टर साहब कोई सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होती है?
जी देखें, अगर तो फ्लू आम है तो आप एंटी एलर्जी सिंपल सी ले लें। अगर वाकई कोई इन्फेक्शन है तो फिर एंटीबायोटिक का एक कोर्स पाँच दिन छः दिन का वो चलाना पड़ेगा, तो ठीक हो जाता है कि नॉर्मल बीमारी है।
हम्म।
हमारे जनरल फिजिशियंस, फैमिली फिजिशियंस इतने कॉम्पिटेंट हैं माशाल्लाह कि आम फ्लू का इलाज वो बहुत अच्छा और अहसन तरीके से करते हैं।
हम्म। अच्छा, फ्लू का हमें बड़े आराम से पता चल जाता है कि फ्लू इन्फेक्शियस हो गया, एंटीबायोटिक ली जाए नहीं ली जाए। एंटीबायोटिक तब ली जाती है जब आपको बुखार हो। अगर आपको बुखार नहीं हो रहा, सिर्फ आपकी नाक बंद है, नाक या तो बह रही है या बंद है या गले में दर्द है, तो इसमें एंटीबायोटिक लेने की ज़रूरत नहीं है।
जी हाँ,
लेकिन लोग कहते हैं ओहो गले में दर्द शुरू हो गया तो एक काम करता हूँ मैं एंटीबायोटिक शुरू करता हूँ, कोई ज़रूरी <laughs> बिल्कुल ज़रूरी नहीं।
बस सेल्फ मेडिकेशन है ना, हर बंदा कहता है मैं डॉक्टर हूँ, सिवाय डॉक्टरी के बंदा हर जगह पे डॉक्टरी में ज़रूर बोलता है। आप कोई और फील्ड पूछेंगे कहेगा मुझे नहीं पता।
सही। हम्म।
तो वाकई इसका इलाज करना चाहिए और ख्याल करना चाहिए, और फ्लू को फ्लू नहीं समझना चाहिए, बाज़ औक़ात माइग्रेन भी होता है वो।
हम्म।
जी हाँ,
अच्छा, बाज़ औक़ात माइग्रेन। लेकिन अगर डॉक्टर साहब फ्लू में जो जिस तरह गले में अजीब सी खराश सी फील होती है वो होती है, तो वो फ्लू है।
जी हाँ, वो तो फिर फ्लू ही है। हाँ, आम लोग ये समझते हैं कि मुझे साइनस है जी, सर में सर दर्द है, नाक में पानी आ रहा है, आंख से पानी आ रहा है, भारी, ये माइग्रेन है।
ये जगह भी तो भारी होती है ना डॉक्टर साहब?
ये भी माइग्रेन। आम बच्चियां साइनोसाइटिस है, साइनोसाइटिस इज समथिंग एल्स, वो है तो ज़रूर ईएनटी वाले के पास जाएं।
साइनोसाइटिस भी तो हो सकता है।
अगर आप हेडेक की शिकायत है और इधर आपको दर्द महसूस हो रहा है, इधर महसूस हो रहा है, तो माइग्रेन को मद्देनजर रखें। मैं एक और बात बताता हूं आपको।
अच्छा डॉक्टर साहब, वो जो पिन पॉइंट यहाँ सर में दर्द होता है एकदम से, इतना कि आंखों में ही पानी भर रहा होता है और आप उसको पकड़ के बैठे, ये क्या चीज़ होती है?
जी हाँ, देखिए, अगर तो उसकी और सिम्टम साथ माइग्रेन वाली नहीं है और सिर्फ वो आपके यहाँ पे दर्द है तो हो सकता है वो साइनोसाइटिस हो आपको।
हम्म हम्म
अगर आप सर नीचे करते हैं तो दर्द होता है, भारीपन महसूस होता है, फिर हो सकता है वो साइनोसाइटिस हो।
हम्म
सिर्फ आप हिस्ट्री लेंगे, एग्जामिनेशन करेंगे, फिर आप डायग्नोसिस पर पहुंचेंगे। हाँ, अगर सिर्फ यहाँ पे है और एग्जामिनेशन में और हिस्ट्री में मुझे कोई और चीज़ नहीं मिली तो हम कहेंगे कि ये साइनोसाइटिस है।
सही। और सजदा करने में बड़ा प्रॉब्लम होता है साइनोसाइटिस में।
मैं दूसरी, जी हाँ, अच्छा दूसरी बात मैं बताता हूँ, अक्सर बच्चे बच्चियाँ कहती हैं हमारे गर्दन में दर्द है बहुत, ये जी सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस है।
हाँ, गर्दन गर्दन या थोड़ा थोड़ा सा ऊपर। हाँ
हाँ, लेकिन ये माइग्रेन होता है, उसकी नर्व सप्लाई इधर से जाती है। अक्सर डॉक्टर उसको वो स्पॉन्डिलोसिस, सर्वाइकल, गर्दन का कॉलर, ये चीजें कर रहे हैं। पहले माइग्रेन को रूल आउट करें कि माइग्रेन तो नहीं है, आम सी बीमारी है, आम सा इलाज है उसका, क्योंकि उसकी गर्दन में इतना भी स्ट्रेस ही नहीं पड़ा कि उसको गर्दन की तकलीफ हो।
सही सही सही। अच्छा डॉक्टर साहब, एक चीज़ होती है जिस तरह हम अभी थ्रॉबिंग पेन की बात कर रहे थे, आपने कहा था एपिसोडिक तो नहीं है, वो बात बीच में रहेगी हमारी। जिस तरह अगर यहाँ पे कोई पेन शुरू होता है, इट्स लाइक थ्रॉबिंग, आया गया आया गया और थोड़ी देर के लिए रहा, आपको 10 15 20 मिनट मैक्सिमम रहा, बीस तो बहुत हो गए, 10-15 मिनट रहा और फिर चला गया, फिर थोड़ी देर के बाद या फिर 4-5 घंटे के बाद फिर थोड़ा सा आया या अगले दिन आया, तो ये किस तरह का पेन हो सकता है?
देखिए, अगर तो चार घंटे से कम है और मामूली सा दर्द है तो वो हम उसको कहते हैं थ्रॉबिंग है और मामूली है, मैं ये नहीं कहता ज्यादा है।
हम्म थ्रॉबिंग है डॉक्टर साहब। हाँ। हम्म
एक पेन का किस्म होती है क्लस्टर हेडेक जिसको बोलते हैं, जिसका आपने कहा पंद्रह से बीस मिनट रहता है, शदीद दर्द होता है, वो बहुत शदीद दर्द होता है।
हम्म हम्म
तो वो कहते हैं कि जी इतना दर्द है कि ये इसकी कोई मिसाल नहीं है, बहुत ज़्यादा। वो अक्सर स्मोकर्स में होता है, अक्सर ड्रंकार्ड में होता है, जो लोग शराब पीते हैं उनमें होता है, और रात को होता है।
सही।
मरीज जाता है बाहर, कहता है ऑक्सीजन में लो। ये एपिसोडिक है, ये भी दस एपिसोड पढ़ेंगे, पंद्रह एपिसोड पढ़ेंगे।
हम्म
माइग्रेन वाला मरीज कहेगा कि मैं अंधेरे कमरे में बंद करके लेटा रहूं।
हम्म
जिस हेडेक का आप जिक्र कर रही हैं वो क्लस्टर हेडेक है। मरीज कहेगा मैं बैठा रहूं कुर्सी पर, सर मारूं दीवार पर, बैठा रहूं, लेटू नहीं।
अच्छा। हम्म हम्म नहीं, और वो इतना कोई शार्प दर्द होता है कि आप उसे हाथ से दबा के जब तक वो 5-10 मिनट जितनी देर वो थ्रॉब रहता है आप उसे दबा के बैठे रहते हो, उसके बाद वो चला जाता है।
माइग्रेन वाला कहेगा लाइट बंद करके मैं सो जाऊं। देखिए, वो तो फिर हिस्ट्री से मालूम होगा ना।
हम्म
ये जो आप जिसका बात कर रही हैं वो माइल्ड हेडेक है, वो क्लस्टर फिर नहीं है।
हम्म
वो हो सकता है माइग्रेन हो, माइल्ड सा माइग्रेन हो, जिसको आप माइल्ड सा कह रही हैं ना, थोड़ा सा दर्द होता है।
हम्म माइल्ड से माइग्रेन हो,
जिसकी मैं किस मिसाल दे रहा हूं वो डेवास्टेटिंग होता है
थोड़ा सा दर्द ड्यूरेशन के हिसाब से, वैसा नहीं, थोड़ा वैसा बहुत शार्प होता है।
ड्यूरेशन के हिसाब। जी हाँ, अगर वैसा शार्प है तो फिर क्लस्टर हेडेक को रूल आउट करना चाहिए अगर बहुत ज्यादा है।
ओके, इसी बात पे डॉक्टर साहब लेते हैं कॉल।
जी हाँ,
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप?
बिल्कुल ठीक ठाक। कौन बात कर रहा है?
मैं मिसेज़ आलम बात कर रही थी कराची से।
जी मिसेस आलम, क्या कहना चाहेंगे?
हाँ, मैं ये डॉक्टर से पूछना चाह रही थी कि मेरे साथ भी यही मसला है, इत्तेफाक से इस वक्त भी मुझे यही मसला हो रहा है। मुझे कभी मिग्रेन की प्रॉब्लम तो नहीं थी, लेकिन अभी चंद सालों से बहुत मैं गर्मी में अगर चली जाऊँ या इसके अलावा भी मुझे थोड़ी सी उसकी साइनस की प्रॉब्लम भी है, तो एक साइड पे मेरे ना दर्द शुरू होता है आंखों से, पपूटों से लेकर आईलिड्स पे हुआ, इसके बाद मेरी पेशानी के पास आया एक साइड और ऊपर सर में एक साइड पे, पीछे की साइड पे पूरा एक। ये दर्द कम से कम तीन दिन तो तीन चार दिन रहता ही रहता है। अच्छा डॉक्टर साहब, कभी कभी कान में ही फैल जाता है, एक एक ही साइड पर दर्द रहता है।
अच्छा, कान तक आता है?
जी हाँ। अब मुझे समझ नहीं आता कि मैं किस किस्म की दवा लूँ, मुझे काफ़ी मतलब बेचैनी रहती है और समझ में नहीं आता मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना। डॉक्टर साहब के पास जाओ वो दवा तो ज़रूर देते हैं, लेकिन एक फौरी रिलीफ मुझे फिर भी नहीं मिलता है, दो तीन दिन तो लगते ही लगते हैं। तो मुझे बताइए ये क्या दर्द है? ये मेरी उम्र जो है फिफ्टी वन है, तो मतलब ये माइग्रेन का मसला है।
ठीक है।
हाँ, मुझे कभी नहीं ऐसे, या साइनस का मसला है, मुझे प्लीज़ तफसील से बताएं।
जी हाँ।
अच्छा डॉक्टर साहब कुछ पूछना चाहेंगे?
जी हाँ, देखिए मैं बता मैं समझ गया इनकी बात।
चले हैं जी, हम आपको ऑन एयर आंसर देते हैं।
Okay, thank you so much,
ठीक है
देखो,
thank you.
thank you so much for calling.
जो बहनें जिनकी बहनों की उम्र 40-50 से ऊपर है और उनको सर दर्द होता है और अगर साथ में वो बिनाई की भी शिकायत करती हैं कि मेरी बिनाई कम हो रही है, तो एक डिजीज़ होती है जिसको हम कहते हैं जायंट सेल आर्थराइटिस, कि वो उसमें ई एस आर बढ़ जाता है। हम ई एस आर चेक करवाते हैं कि कहीं वो वजह तो नहीं है, खून की शरियानें होती हैं, जायंट सेल आर्थराइटिस होते हैं, उसकी ये तकलीफ होती है, उसकी वजह से माइग्रेन होता है।
हम्म
ख़वातीन में जिनकी उम्र या 50 साल से ज़्यादा है, हेडेक ज़्यादा है, ई एस आर हम ज़रूर करवाते हैं। लेकिन इन बहन की जो हिस्ट्री है उससे मुझको मालूम होता है, चूँकि ये तीन चार महीने दिन रहता है तो ये इनको माइग्रेन ही है।
हम्म
और ये अगर किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाएं, फिजिशियन के पास जाएं, वो प्रॉपर हिस्ट्री लेगा, प्रॉपर हिस्ट्री लेने के बाद ख़ास और ट्रीटमेंट देगा। माइग्रेन के लिए जो हम कह सकते हैं कि अवॉइडेंस है, एहतियात है, फूड की एहतियात है। हम कहते हैं कि जी ट्रिगर फैक्टर से धुआं, खुशबू, शोर, हर एक हमें कहते हैं कि आप हेडेक डायरी बनाइए, हेडेक डायरी में आप लिखिए आपको माइग्रेन हुआ, आप रिट्रोस्पेक्टिवली जाएं, कल मैंने क्या खाया था।
हम्म ट्रिगर फैक्टर्स, हर इंसान का अपना ट्रिगर फैक्टर होता है। हम्म
अच्छा जी, जब भी मैं गोभी खाता हूं तो मुझको सर दर्द होता है, जब भी मैं खुशबू लगाता हूं मुझको सर दर्द होता है, जब भी मैं धुएं में काम करता हूं मुझको सर दर्द होता है।
हम्म
आपने एक धुआं आइडेंटिफाई कर लिया कि धुएं से आप बचो, तुर्श चीज़ों से बचें, खट्टी चीज़ों से, खुशबू से बचिए। दही, रमज़ान में सर दर्द क्यों होता है? हम खोया, दूध, दही, घी वाली चीज़ें ज़्यादा खाते हैं। मोस्टली लोगों में इनकी वजह से सर दर्द होता है। एक बंदे को हेडेक दही से होता है, एक को नहीं होता।
हम्म
अब ये आइडेंटिफाई, इसलिए हम कहते हैं आप अपने फैक्टर आइडेंटिफाई करें, ट्रिगर फैक्टर।
दूसरा एलर्जी के लिए आपको खुद देखना पड़ता है और खुद एक टेस्ट करना पड़ता है अपने ऊपर।
जी हाँ, और मोस्टली पेशेंट्स को पता चल जाता है ठीक है कि मुझे इस चीज़ से हेडेक हो रहा है और मैं इसको अवॉइड करना चाहिए।
हाँ, बस डेफिनेटली आप
और मैं बताऊं आपका हेडेक का दूसरा इलाज है एक्सरसाइज, वॉक करना, एंडोर्फिन्स निकलती।
हाँ, बहुत अच्छा, ब्लड सप्लाई हाँ।
हैं, एंडोर्फिन निकलते हैं। रमज़ान में हेडेक हो जाता है, सर दर्द हो जाता है।
वो तो ब्लड शुगर लो होने की वजह से होता है।
उस जी हाँ, उसका शुगर की वजह से डॉक्टर साहब नहीं होता,
हम्म। नहीं नहीं, ब्लड शुगर जो लो होती है।
नहीं, उस पे ये तहकीक है कि हाइपोग्लाइसीमिया से हेडेक नहीं होता।
तो डॉक्टर साहब हाइपोग्लाइसीमिया तो अक्सर लोग सर पकड़ के लेट जाते हैं और बहुत उनको अजीब एक बड़ा जिसे कहते हैं दबा दबा सा दर्द होता है सर के अंदर।
नहीं, वो क्यों होता है कि रमज़ान में यही होता है, यही बात। जी हाँ, ये मैं गुजारिश करता हूँ कि हमारी ईटिंग हैबिट्स चेंज हो जाती हैं
अच्छा, तो उससे अकोमोडेट नहीं कर पा रहे होते बट ठीक है।
कम पे, हाँ, उससे यही हो जाता है ईटिंग।
हम्म
अब रमज़ान में मसलन जो लोग एहतमाम करते हैं सहरी का, अफ्तारी का, रोज़ों का, तरावी का, उनको नहीं होता।
हम्म हम्म
एहतमाम जिसको हम कहते हैं ना, उससे एंडोर्फिन रिलीज होते हैं जिस्म में, कीमियाई मादे।
सही।
इस तरह एक्सरसाइज करने से कीमियाई मादे रिलीज होते हैं, वो सर दर्द खत्म करते हैं।
हम्म सही।
बर्फ़ की टकोर करने से सर दर्द ठीक होता है।
हाँ। अच्छा, यहाँ पे मैं आपसे वो ब्रेन फ्रीज की बात पूछूंगी। आइसक्रीम खाने से एकदम ब्रेन फ्रीज हो जाता है, <laughs> तो डॉक्टर साहब ये क्या चीज़ है? बड़ा कॉमन है हम लोगों में, अगर उन्होंने स्पीड में कोई बहुत ही ठंडे से शेक पी लिया या स्पीड में आइसक्रीम शेक पी लिया या बहुत स्पीड में वो खा ली, तो थोड़ी देर के लाइक <laughs> ये क्या है डॉक्टर साहब?
ये मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसी कोई चीज़ है, इंडिविजुअल्स में हो सकता है, बाज़ों को एलर्जी हो जाती है।
इसको तो बाकायदा टर्म है डॉक्टर साहब, इसकी ब्रेन फ्रीज।
वहाँ ब्रेन फ्रीज, मुझे इसके बारे में नहीं है कि हो सकता है कोई ईएनटी से रिलेटेड हो, हमारे न्यूरो से रिलेटेड नहीं है कि ब्रेन फ्रीज अगर हो जाता है या इसको कॉमन सेंस में कहते हो।
हम्म
मेरा ख्याल है ठंडी चीज़ ज़्यादा खाने से वो थोड़ा मरीज़ को एलर्जी हो जाती होगी या बहुत ज़्यादा गैलपिंग करने से।
I think वो ब्लड वेसल्स का वहाँ पे शायद इतना स्पैज्म हो जाता होगा कि हम लोग को।
ये तो ईएनटी वाले भी कहते हैं कि जिसको टॉन्सिलेक्टमी होती है तो उसको हम आइसक्रीम खिलाते हैं तो वो उसकी ब्लीडिंग रुकती है, तो वो वो शायद फिनोमिनन हो तो हो, तो उसमें हमारा उससे हेडेक से इसका रिलेशन नहीं है।
हाँ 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 ठीक है डॉक्टर साहब, हमारे पास एक कॉल है, लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, गुड helthy morning.
अस्सलाम Afsheen, Healthy morning.
कौन बात कर रहे हैं?
अफशीन बात कर रही हूँ मैं।
आफरीन?
अफशीन जी, मैं कराची से बात कर रही हूँ।
अफशीन जी, अफशीन कहाँ से? कराची से बात कर रहे हैं।
जी, मुझे अपने बेटे के बारे में डॉक्टर साहब से पूछना था।
क्या पूछना चाहेंगी बेटे के बारे में?
जी, उनकी उम्र तेरह साल है और उनको सर में दर्द मतलब बचपन से ही होता था।
जी जी। हम्म
फिर उनको ये हुआ कि एट इयर्स में थोड़ा एक फिट पड़ा। फिर हमने जो दिखाया, क्योंकि वो नेक में अमूमन दर्द की बताते थे, हमने कहा ऐसे ही हो रहा होगा। अब सबने कहा बैग टांगने से, स्कूल के आजकल बैग इतने हैवी हैं, वो टांगने से दर्द हो गया, वो सब।
हम्म
फिर ये चलता रहा और सर में दर्द मुस्तकिल बताते रहे, जब पढ़ने बैठे और सर में दर्द। और अब ये हो गया, मतलब उनका अब इलाज चल रहा है, एमआरआई करवाया, सब टेस्ट, तो अब वो डेपाकैन लेते हैं दवाई।
हम्म अच्छा,
हम्म, लेकिन वो पढ़ाई में तो बिल्कुल दिलचस्पी नहीं है कि हम लोग चाहते हैं कि कुछ पढ़ लें आगे, एट क्लास में आ गए तो वो पढ़ाई में डॉक्टर साहब से पूछें कि इसका क्या होगा ऐसे।
एग्ज़ाम पास कर लेते हैं आराम से क्या?
नहीं नहीं, पहले सिक्स क्लास मतलब फिफ्थ क्लास तक तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट था, एटी नाइन परसेंटेज तक आई।
अच्छा, माशाअल्लाह।
अब तो ये हो गया, अब फोर्टी फाइव पे आ गए।
ओए होए, सर के दर्द ने इतनी लाइफ इफेक्ट कर दी उनकी।
जी जी, और डेपाकैन चल रही है उनकी, तीन साल हो गया। ये हुआ कि हमने डेढ़ साल खिलाई, फिर छोड़ दी। हमें एक फिर उन्होंने कहा, मतलब इस डॉक्टर जो चाइल्ड स्पेशलिस्ट ने, अब वो हमने नैरो को, हमने कहा चले, उन्होंने नैरो को दिखा तो दिया है दो तीन दफ़ा, अब उनको दिखा दें, उन्होंने बंद कर दी।
हम्म।
उसके बाद जो उन्हें इफेक्ट हुआ है तो उसके बाद से वो अभी तक संभल ही नहीं पाए। मेमोरी वीक हो गई है, क्या चक्कर है पता नहीं। मतलब हम लोग बस ये है कि एजुकेशन के बगैर तो कुछ भी नहीं है, पढ़ने का दिल ही नहीं होता उन्हें।
डेफिनेटली ठीक है जी।
जब बैठते हैं वो, और, और जो डॉक्टर साहब ने सब बताई है, सर में दर्द, आंखों में पानी आना, नाक में पानी आना, ये सब उनके साथ है।
हम्म। ये सब उनके साथ।
और सोना बहुत चाहते हैं, हर वक्त सोते रहे।
चलें जी, हम इस पे बात करते हैं। आपने जो सिम्टम बता दिए वो सब एक ही तरफ जा रहे हैं, इस पे हम बात करेंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद डॉक्टर साहब।
ओके।
ठीक है जी, आप भी देखते रहेगा, व्यूअर्स आप भी देखते रहेगा, हम अभी वापस आते हैं।